हम क्या खाते हैं ये बहुत जरूरी है कि उसके साथ साथ हम ये भी समझें कि क्या नहीं खाना चाहिए और कैसे नहीं खाना चाहिए इसलिए स्वामी जी आप विरुत आहार को लेकर भी आप थोड़ी से जानकारी हमारी बढ़ाएं कि कैसे पाचन और एलर्जी जैसी है विरुत आहर कौन-कौन से हैं इसके बार में थोड़ा सा डीटेल में समझाएं अब देखा ये ये आपने काफी इंपोर्टेंट सवाल पूछा मिनाक्षी जी एक तो दूद के साथ कोई भी नमक वाली चीजे नहीं खानी चाहिए दूद के साथ नमक नहीं खाना और दूद के साथ खीरा है कोई भी घटा फूट है वो भी नहीं लेना चाहिए ने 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 स्वामी ची ये थोड़ा सा समझाएं कि खीरे करायता क्या नहीं खाना चाहिए और रात को दही चाह से नहीं लेना चाहिए खीरे करायता लौकी करायता ये तो बड़ी common food practice है और आ प्रांटर के बाद दूद पीते हैं तो आयरिवेद में लिखा दधी त्रपुसम प्रत्यक्षट जो रहा है मने सरीर में विकृति आएगी तो खीरे कर आयता आयरिवेद के नुसार तो खाना नीचे लेगूल फिर विलोग खाते क्या करें आप फूट सराज बनाते हैं तो अब गुजरात में तो बदा गुजरात में तो बदा चांजे सू खावे दही अने चास ए सारू नहीं तो एना थी अलर्जी था इसे चांजे दही शास नहीं खावा नो और शेरों में खाने लग गए दही चाच इसको जीव में चाला पड़ता था चास से और तुमको चास खाते नहीं तो विरुद्धा आहार नहीं लेना और खाने में ओडर क्या रहा होना चाहिए पहले सलाद फाल अंकुरित उसके बाद पका हुआ चबा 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 करके खाना खाना चाहिए यह कपालभाती रोज 15-20 मिनट से लेके आदा घंटे तक करो किसी भी तरह की कोई भी फूड एलर्जी नहीं होगी यह बहुत बड़ी बात है फिर जिनका बहुत ही ज्यादा पेट में सूजाना आ जाता है तो पुनरनवार इस्ट्रे ले ले थोड़ो कुमारिया सव पिले थोड़ा जिनको लोहां सव पिले जिनको खुन के भी कम्यों साथ में